नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
CBSE 10th 12th term one result 2022 update. केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के लाखों छात्रों के लिए अच्छी खबर है। बोर्ड दसवीं और बारहवीं परीक्षा के टर्म वन परीक्षा के नतीजे की घोषणा करने जा रही है। संभव है कि सीबीएसई बोर्ड परिणाम 10 मार्च को घोषित करेगा। सीबीएसई के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया है कि बारहवीं कक्षा के परिणाम बुधवार या गुरुवार को जारी होने की संभावना है। इसके बाद दसवीं कक्षा के परिणाम इस सप्ताह के अंत तक घोषित किए जाएंगे। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने टर्म वन 2021 के परिणाम जारी करने की तैयारी तेज कर दी है। नवंबर दिसंबर 2021 में कक्षा दसवीं और बारहवीं टर्म वन बोर्ड परीक्षा आयोजित की गई थी, जिसके नतीजे इस सप्ताह जारी हो रहे हैं। पहले बारहवीं कक्षा के परिणाम बुधवार या गुरुवार को जारी किए जाने की संभावना है। इसके बाद कक्षा दस का परिणाम घोषित किया जाएगा। प्राइवेट स्कूलों को फीस नहीं बढ़ाने को शिक्षा मंत्री लिखेंगे पत्र। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को सदन को आश्वासन दिया है कि निजी स्कूल फीस न बढ़ाए, इसे लेकर विभाग की ओर से पत्र भेजा जाएगा। उन्होंने यह आश्वासन विधायक भूषण बाड़ा के सवाल पर दिया। विधायक ने सदन में कहा कि कोरोना के कारण लोगों की आर्थिक स्थिति खराब हुई है। किसी तरह वे अपने बच्चों को बेहतर शिक्षा देने के लिए निजी स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, लेकिन निजी स्कूलों द्वारा फीस बढ़ाने से उन्हें परेशानी हो रही है। मंत्री ने उनके इस सवाल पर कि बच्चों को स्मार्टफोन देने तथा प्रत्येक माह रिचार्ज कराने पर विचार सरकार रखती है या नहीं, मंत्री ने कहा कि इस तरह की कोई योजना नहीं है। सभी स्कूल खोल दिए गए हैं और अब ऑनलाइन पढ़ाई नहीं हो रही है। आज से तिहत्तर हजार सिपाही हवलदार करेंगे आंदोलन। Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन से जुड़े तिहत्तर हजार सिपाही हवलदार बुधवार से आंदोलन आरंभ करेंगे। पहले चरण में वे काला बिल्ला लगाकर ड्यूटी करेंगे। आंदोलन के द्वितीय चरण में 21 मार्च को सभी जिला वाहिनी पोस्ट व पिकेट का मेंस बंद रहेगा। सभी जवान एक दिन के सामूहिक उपवास पर रहेंगे। इस पर भी सरकार ने कोई पहल नहीं की तो आंदोलन के तृतीय चरण में 31 मार्च को एसोसिएशन के पदाधिकारी सदस्य अपने अपने जिला वाहिनी मुख्यालय में एक दिवसीय धरना देंगे और वहां के विभागाध्यक्ष को अपनी मांग पत्र सौंपेंगे। इसके बाद भी इनकी मांगों पर विचार नहीं हुआ तो आंदोलन के चौथे चरण में पाँच दिनों के सामूहिक अवकाश पर चले जाएंगे। Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन के प्रांतीय अध्यक्ष राकेश कुमार पांडे ने बताया कि एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री hemant Soren से मिलने के लिए कई बार समय भी मांगा, लेकिन असफलता हाथ लगी है।
महिलाओं के संग कदम से कदम मिलाकर Jharkhand की तस्वीर बदलना चाहती है सरकार। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर Jharkhand मंत्रालय स्थित सभागार में मंगलवार को राज्य सरकार की महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग ने एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया। मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद मुख्यमंत्री hemant Soren ने तेजस्विनी परियोजना के तहत धनबाद में ऑनलाइन व्यावसायिक कौशल प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन भी किया। पोषण अभियान में बेहतर कार्य करने वाली आंगनबाड़ी सेविका dumka की नूतन देवी व पश्चिमी सिंहभूम की रीता श्री पारिया को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित भी किया। उन्होंने कोविड संक्रमण काल में सराहनीय कार्य करने वाली अमोला बास्की एवं जया बिरुली को भी प्रशस्ति पत्र दिया। गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक स्कूल के शिक्षकों को मिलेगी पेंशन। गैर सरकारी सहायता प्राप्त प्रारंभिक एवं माध्यमिक स्कूलों में एक दिसंबर 2004 के बाद नियुक्त शिक्षकों एवं कर्मचारियों को नवीन अंशदायी पेंशन योजना का लाभ मिलेगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग में इसे लेकर आवश्यक प्रक्रियाएं पूरी की जा रही है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने यह जानकारी सदन को दी। उन्होंने विधायक बंधु तिर्की के अल्प सूचित प्रश्न के जवाब में बताया कि गैर सरकारी सहायता प्राप्त चार सौ सत्तावन शिक्षकों का वेतन निर्धारण प्राथमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा अनुमोदित कर दिया गया है। वहीं इस श्रेणी के माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों का नियुक्ति अनुमोदन के लगभग 150 लंबित मामलों में से 127 मामलों पर विचार करते हुए पंचानवे शिक्षकों की नियुक्ति की संपुष्टि कर दी गई है। Jharkhand की बेटियों के लिए सेतु शिक्षा पाठ्यक्रम का विमोचन। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग द्वारा प्रोजेक्ट भवन में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान राज्य की बेटियों को शिक्षा का तोहफा दिया गया। मुख्यमंत्री hemant Soren और मंत्री जोबा मांझी ने सेतु शिक्षा पाठ्यक्रम का विमोचन किया। सेतु शिक्षा पाठ्यक्रम राज्य के सत्रह जिलों में शुरू हो रहा है। इसके तहत स्कूल से दूर आठवीं से दसवीं तक की शिक्षा से चौदह से बीस वर्ष की बालिकाओं को जोड़ना है। सीएम ने कहा कि महिलाओं को प्रोत्साहन देने हेतु सरकार की प्राथमिकताओं में है। सरकार हर महिला के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने को संकल्पित है। घोड़े की सवारी कर नए अंदाज में विधानसभा पहुँची अंबा प्रसाद। विधानसभा के बजट सत्र में कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद नए अंदाज में दिखी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर बड़का गांव से कांग्रेस की विधायक अंबा प्रसाद घोड़े पर सवार होकर पहुँची। सत्र शुरू होने से पहले अपनी विभिन्न मांगों को लेकर बीजेपी विधायक व आजसू पार्टी के विधायक हाथों में तख्तियां लिए धरने पर बैठे। एक तरफ जहां बीजेपी विधायकों ने सरकार पर गंभीर आरोप लगाकर इस्तीफा मांगा, वहीं आजसू पार्टी के विधायक ने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू करने की भी मांग की।
जेपीएससी की मेंस परीक्षा नहीं टलेगी। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने सातवीं से दसवीं संयुक्त सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा के ओएमआर सीट पर इनविजिलेटर का हस्ताक्षर नहीं होने को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए 11 मार्च से होने वाली मुख्य परीक्षा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। अदालत ने कहा कि प्रार्थी के आग्रह को स्वीकार नहीं किया जा सकता। अदालत ने जेपीएससी को जवाब दायर करने का निर्देश दिया। अगली सुनवाई के लिए 28 मार्च की तिथि निर्धारित की। इससे पूर्व जेपीएससी की ओर से अधिवक्ता संजय पीपरवाला व अधिवक्ता प्रिंस कुमार ने पक्ष रखते हुए बताया कि मुख्य परीक्षा पर रोक लगाना उचित नहीं होगा। Jharkhand के नक्सली हमले में मारे गए सात सौ चौरानवे नागरिकों के आश्रितों को मिली नौकरी। विधानसभा में प्रभारी मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि नक्सली घटना में मारे गए पंद्रह सौ सत्तासी नागरिकों में से सात सौ चौरानवे के आश्रितों को नौकरी मिली है। इसके साथ एक हज़ार छियासी को अनुदान राशि का लाभ दिया गया, बाकियों को भी जल्द इसका लाभ मिलेगा। उन्होंने यह बातें भाजपा विधायक बिरंची नारायण की ओर से उठाए गए सवाल के जवाब में कही। श्री आलम ने बताया कि 2010 से लागू आत्मसमर्पण नीति के तहत जनवरी 2022 तक 231 नक्सलियों ने आत्मसमर्पण भी किया। भाजपा विधायक बिरंची नारायण ने सरकार से पूछा था कि 2010 की आत्मसमर्पण नीति के बाद सरेंडर करने वालों की सुविधा मिल जाती है, लेकिन नक्सल घटना में मारे गए लोगों के आश्रितों को लाभ क्यों नहीं मिल रहा है। Jharkhand में कोरोना के 27 नए केस मिले हैं, जबकि इकसठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 202 है। भारत में इकतीस सौ छियालीस नए केस मिले, जबकि इकतालीस सौ तिरानवे मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सैंतालीस हज़ार सात सौ तीस है। Jharkhand में अप्रैल से जून के बीच एक से बारहवीं तक के छात्रों के लिए चलेगी स्पेशल क्लास। कोविड 19 के कारण स्कूलों के बंद होने से बच्चों की पढ़ाई को जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई की जाएगी। इसके तहत राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले पहली से बारहवीं तक के सभी बच्चों के लिए अप्रैल से जून तक विशेष कक्षाएं चलेंगी। राज्य सरकार ने इसे निदानात्मक शिक्षा का नाम दिया है। वहीं इसके लिए वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट में 40 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने निदानात्मक शिक्षा को लेकर तैयारी पूरी कर ली है। विभाग इसे लेकर दिशा निर्देश जारी करेगा। शिक्षा विभाग ने वर्ष 2021-22 के लिए शैक्षणिक सत्र को तीन माह के लिए बढ़ा दिया है। इस वर्ष शैक्षणिक सत्र 31 मार्च की जगह 30 जून को समाप्त होगा। इसी बीच महीने में बच्चों के लिए विशेष कक्षाएं चलाई जाएगी। हजारीबाग के केरेडारी में एकजुट हुए रैयत। अपर समाहर्ता हजारीबाग के निदेशक पर सीसीएल चंद्रगुप्त परियोजना अंतर्गत नया खाप में वन भूमि गैरमजरुआ जंगल झाड़ी भूमि के वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहत अनापत्ति प्रमाण पत्र को लेकर मंगलवार को आम सभा का आयोजन हुआ। इसमें नया खाप के जंगल झाड़ी किस्म के 5.6 एकड़ जमीन का अधिग्रहण को लेकर विचार विमर्श किया गया। बता दें कि सीसीएल के चंद्रगुप्त कोल माइंस के लिए कुल तैंतीस सौ इक्कीस एकड़ भूमि अधिग्रहण होना है, जिसमें केरेडारी के चट्टी बरियातू जोरदग, नया खाप, पचड़ा, सिछुआ और टंडवा अंचल से उड़सू गांव का जमीन अधिग्रहण होना है। जामताड़ा में श्रमदान से बना दिया पुल। Jharkhand के जामताड़ा जिले के नाला प्रखंड की अजय नदी के कास्ता घाट पर पुल नहीं होने से बरसात के दिनों में ग्रामीणों की जिंदगी कैद हो जाती थी। किसी मुसीबत में इनकी परेशानी और बढ़ जाती थी। महज एक पुल के लिए उन्होंने काफ़ी आरजू मिन्नत की, लेकिन माननीयों ने इसकी सुध नहीं ली। आखिरकार जिद से ग्रामीणों ने आपसी सहमति से पैसे जुटाए और अस्थायी पुल बना लिया। इससे इनकी राह आसान हो गई है। खूंटी में ड्रोन सर्वे के विरोध में एकजुट हुए ग्रामीण। स्वामित्व योजना के पायलट प्रोजेक्ट के तहत खूंटी जिले में हो रहे ड्रोन सर्वे के विरोध में मंगलवार को आदिवासी मूलवासी अस्तित्व रक्षा मंच, आदिवासी एकता मंच, मुंडारी खुटकट्टी परिषद, संयुक्त पढ़ा समिति और विभिन्न ग्राम सभा के द्वारा जादूर अखाड़ा में सभा का आयोजन किया गया। इस अवसर पर खूंटी जिला के विभिन्न क्षेत्रों से काफ़ी संख्या में ग्रामीण पहुंचे। सभा को संबोधित करते हुए दयामणि बारला ने कहा कि लोगों से सहमति लिए बिना ही ड्रोन सर्वे किया जा रहा है। सर्वे कर जमीन का डिजिटल नक्शा बनाया जाएगा। सर्वे के विरोध में डीसी समेत सीओ एवं अन्य अधिकारियों को आवेदन दिया। बोकारो से चार अपराधी गिरफ्तार। Jharkhand के Bokaro thermal CCL Jarangdih colliery गोलीकांड के आरोपी एवं एनएसपीएम के चार सदस्यों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बेरमो अनुमंडल के नक्सल प्रभावित चतरोचट्टी थाना अंतर्गत जरकुंडा बाजार से सोमवार को छापेमारी कर इन्हें गिरफ्तार किया गया है। धनबाद गोमो से गुजरने वाली कुछ ट्रेनें 10 मार्च को रहेगी रद्द। Jharkhand के धनबाद रेल मंडल के धनबाद गोमो रेलखंड पर निश्चितपुर एवं तेतुलमारी स्टेशन के बीच ट्रैफिक एवं पावर ब्लॉक का कार्य किया जाएगा। इसके लिए 10 मार्च को पूर्वाह्न आठ बजकर तीस मिनट से सत्रह बजकर तीस मिनट तक ब्लॉक लिया जाएगा और इस कारण कई ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है, जबकि कुछ ट्रेनों के मार्ग में बदलाव किया जाएगा। पलामू से एएसआई पाँच हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने पलामू के पड़वा थाना से सहायक अवर निरीक्षक मुन्नालाल जामुदा को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि सहायक अवर निरीक्षक मुन्नालाल द्वारा अनुसंधान के बाद केस डायरी न्यायालय में भेजने के एवज में पाँच हजार रुपये घूस मांगा जा रहा था। इसकी शिकायत पीड़ित व्यक्ति ने एसीबी से की थी। जांच में पुष्टि के बाद आरोपी को रिश्वत लेते रंगों हाथों गिरफ्तार कर लिया गया है।
पंद्रह दिनों में होगी बालू घाटी की नीलामी। विधानसभा का कोई ऐसा सत्र नहीं होता जब बालू के अवैध खनन का मामला सदन में नहीं उठता हो। बता दें, मंगलवार को भी बालू घाटों की नीलामी नहीं होने तथा इसके अवैध खनन को लेकर जहां सत्ता पक्ष के विधायकों ने सदन के अंदर और बाहर प्रदर्शन किया, वहीं दोनों पक्षों के विधायकों ने इसे गंभीर समस्या बताया। सरकार के जवाब में प्रभारी मंत्री बादल ने कहा कि बालू घाटों का संचालन Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम द्वारा ही किया जाएगा। नीलामी हेतु एजेंसियों को राज्य स्तर पर सूचीबद्ध करने के लिए विज्ञापन जारी किया जा चुका है। पंद्रह दिनों के भीतर एजेंसियों को सूचीबद्ध कर लिया जाएगा। जिला स्तर पर नीलामी उपायुक्त के माध्यम से की जाएगी। Jharkhand से दसवीं बारहवीं अनिवार्य के खिलाफ सुनवाई आज। Jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग की संशोधित नियुक्ति नियमावली के खिलाफ दाखिल याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में सुनवाई टल गई है। यह मामला chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध था। सरकार और जेपीएससी की ओर से कहा गया कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता पक्ष रखेंगे। बुधवार को मामले की ऑनलाइन सुनवाई की जाए। अदालत ने आग्रह को स्वीकार करते हुए बुधवार को मामले में सुनवाई निर्धारित की है। एक माह में आरक्षण लागू करे सरकार, ओबीसी मोर्चा। राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा ने राज्य सरकार से एक माह में ओबीसी का आरक्षण लागू करने की मांग की है। मोर्चा के प्रदेशाध्यक्ष राजेश गुप्ता ने कहा, Jharkhand में ओबीसी का आरक्षण कोटा बढ़ाने का भरोसा सोमवार को विधानसभा में मुख्यमंत्री ने दिया था। उन्होंने कहा कि अब आश्वासन नहीं, इसे एक माह के अंदर लागू किया जाए। उन्होंने कहा कि सरकार लगातार रिक्त पदों को भर रही है, जिससे ओबीसी का हक मारा जा रहा है। पंचायत चुनाव में भी आरक्षण देकर ही चुनाव कराने की उन्होंने मांग की। Ranchi विधानसभा के बाहर पोषण सखियों को खदेड़ा। Ranchi विधानसभा के बाहर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन उस समय जब अजीबोगरीब स्थिति पैदा हो गई, जब Ranchi पुलिस की ओर से पहुंची महिला पुलिसकर्मियों ने प्रदर्शन कर रही महिलाओं को हिरासत में लेना शुरू कर दिया। प्रदर्शन कर रही महिलाएं पोषण सखियां थी। बता दें कि ग्यारह महीने के अपने बकाया मानदेय और अस्थायीकरण की मांग के साथ पोषण सखिया तेईस फरवरी से ही विधानसभा के बाहर भूख हड़ताल पर बैठी थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.